hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर the civil point institute Indore में। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी अपने जीवन में अपने उच्च मुकाम को हासिल करें, जो आपकी ख्वाहिशें हैं उससे ज़्यादा अचीव करें। ज़िंदगी में कोई भी ऐसी चीज़ ना हो, आपकी कोई भी ख्वाहिशें अधूरी ना रहे जिसे आप हासिल न कर पाएँ। हमारी यही शुभकामनाएं हैं the civil point परिवार की तरफ से। गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। खूब तरक्की कीजिए ज़िंदगी में और खूब मेहनत कीजिए यार, ठीक है। ज़िंदगी में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसे आप हासिल नहीं कर सकते, बस ये कि सोचिए बड़ा, सोच हमेशा बड़ी रखनी है, ठीक है, और उसके लिए सही डायरेक्शन में मेहनत करनी रख, करते जाना है। इस बार आप सभी sub engineer पर निश्चित सेलेक्ट होंगे, बस ये भरोसा बना के रखना है खुद पर और तैयारी करते रहना है। आज जो रातों की नींद आपकी खराब हो रही ना तैयारी में, यकीन मानिए ये आगे चलकर आपको बहुत सुकून देने वाली है। भरोसा रखिए। बहुत सारे लड़के कहते हैं सर अब तो डिमोटिवेशन हो रहा है, sub engineer का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा। बाबू देखो, कहते हैं ना, सरकारी नौकरी ना केवल आपके टैलेंट का इम्तिहान है, आपके अंदर जो गुण है, आपकी जो क्वालिटी उसका इम्तिहान है, बल्कि आपके पेशेंस का भी इम्तिहान होता है, आपके पेशेंस की भी परीक्षा होती है, ठीक है। तो थोड़ा सा सब्र भी रखना होगा। आप जानते हैं अभी एक आध महीने हो सकता है sub engineer की एग्जाम डिले हो जाए, बना कर रखना है, प्रैक्टिस सेट करते जाना है, जब आए सिलेक्शन तो लेना ही लेना है। अब आप भी जानते हैं एक बार अगर नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, एग्जाम भी होगा, बस ये थोड़ा सा सब्र बना कर रखना है, हौसला तोड़ना नहीं है बाबू लोग, ठीक है। तभी आप इस बार sub engineer में हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो पाएंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ एक बार फिर से the civil point परिवार की तरफ से आपको गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। आज का डिस्कशन किस मुद्दे पर है? आ, हाँ, एक आठ तारीख को चूंकि ये मैं लेट न्यूज आज कवर कर रहा हूँ, रीज़न ये कि थोड़ा वेट करें तो शायद कुछ ऑफिशियल आ जाए, आया कुछ नहीं है, देख लेते हैं क्या न्यूज़ है, ठीक है। दैनिक भास्कर के अंदर ये न्यूज़ छपी हुई थी। न्यूज़ ये थी कि जो नौ परीक्षाएं हैं, ठीक है, नौ परीक्षा बेसिकली नौ क्या ग्यारह परीक्षाएं, नौ तो आपकी बाद में भी कुछ दो परीक्षा आपकी अगस्त के अंदर है, ठीक है, जिनको इन्होंने कवर ही नहीं किया, ठीक है। दो परीक्षाएं अभी जो आपका उसके अंदर है, क्या बोलते हैं, अगस्त के अंदर है, ठीक है। एक अपना अधिकारी वाला, ठीक है, ग्राम विकास अधिकारी वाला, और दूसरा अपना ये MP sub engineer का। उसके अतिरिक्त फिर नौ परीक्षाएं और है जो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर महीने में होनी है, ओके। तो ठीक है, तो अगस्त महीने के इन्होंने कवर नहीं किया है, तो ये जो इसके अलावा ग्यारह परीक्षाएं हैं ये अब मुश्किल में आ चुकी हैं, ठीक है। रीज़न क्या है, ऐसा इन्होंने, इनका कहना है, रीज़न ये है कि देखिए जो एमपी आपका व्यापम है, ठीक है, जिसे अपन एमपी पीईबी भी कहते हैं इस टाइम पर, एमपी पीईबी यानी कि MP Madhya Pradesh professional examination board, okay. ये जो आपका एमपी पीईबी है ये डायरेक्टली एग्जाम आपका नहीं करवाते हैं, ठीक है, ये भी किसी न किसी संस्था को हायर करते हैं, और ऐसी एक संस्था है जो मध्य प्रदेश के अंदर एग्जाम करवाती है, नाम है एडिक्वेटी, ठीक है, एडिक्वेटी। ये जो एजेंसी जिनको एग्जाम करवाने के लिए दिया गया था, जैसे एमपी पुलिस का भी रिसेंटली एग्जाम हुआ, ठीक है, इन्होंने क्या किया है, ये इन्होंने भी एक संस्था को हायर किया था एग्जाम करवाने के लिए, ठीक है, ये आपका साई एजुकेयर प्राइवेट लिमिटेड को, ठीक है। तो ये जब एग्जाम हुआ कंप्लीट, तो जानते हैं एग्जाम अलग अलग, आप, आप भी एग्जाम देने गए होंगे, अलग अलग प्राइवेट कॉलेजों के अंदर होता है, जहाँ पर ये कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम सारा सेटअप होता है, लैब्स होती है, वहाँ पर होता है, ठीक है, और वो उनको एग्जाम कराने के बदले पेमेंट करना होता है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया है, पीबी की तरफ से या हो सकता है एडिक्वेटी की तरफ से या आपका साई एजुकेटर प्राइवेट की तरफ, जिनका भी रहा हो ये सब प्रॉब्लम, इन्होंने प्राइवेट कॉलेजों को पेमेंट ही नहीं किया है, ठीक है, पेमेंट नहीं किया भैया, जो पुराना आपने पैसा बकाया हुआ है वो आपने कॉलेजों को पेमेंट नहीं किया है, तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया कि जो अभी आने वाली पीबी की परीक्षाएं हैं अब हम नहीं करवाने वाले, पहले पुराना बकाया जो है वो क्लियर कीजिए। बस वही हाल है ना, आप दुकान पर जाते हो सामान लेने और आपको दुकान में पुराना उधारी बाकी है, ठीक है, तो क्या बोलता है भैया पहले पुराना पैसा दो इसके बाद नया सामान मिलेगा, बस वही हाल है, ठीक है। तो अब इनको क्या है, सामान तो लेना ही किसी को, तो फिर क्या करेगा, पुराना चुकाना पड़ता है ना, बस वही हाल है। इसलिए ज़्यादा बड़ा मुद्दा नहीं है, ज़्यादा ही बड़ा इशू नहीं है ये। अब इनको एग्जाम करवाना ही है क्योंकि कैलेंडर के अंदर बात है और एक दो एग्जाम की बात नहीं, ग्यारह ग्यारह परीक्षाएं जो अगस्त से लेकर के आपका दिसंबर या नवंबर तक होनी है, ठीक है। तो अब ये सारे परीक्षा पोस्टपोन नहीं कर सकते, तो ये छोटा सा मुद्दा ही हो जाएगा इनका सेटल, ठीक है, जो भी इनके अंदर बात रही है। अब देखो इसके अंदर क्या है ना, पीबी ये बहुत बड़ा मतलब पता है एक क्या बोलते हैं करप्शन ही है एक प्रकार से, ठीक है। आप जानते हो ये ऐसा नहीं कि इनके लिए कोई अलग से बजट पास करना पड़ता है या कोई अलग से बजट आता है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट से जो इनको पीबी की परीक्षा है करो, कुछ नहीं होता है ऐसा, ठीक है। आप जो पाँच पाँच सौ रुपये पेमेंट करते हो, आप फीस पेमेंट करते हो ना अपना, आप जब आप फॉर्म फिलअप करते हो उसी पैसे से इनको एग्जाम करवाना होता है, ठीक है। तो मतलब आपसे तो वो कैसे ले लेते हैं, एग्जाम फॉर्म भरते समय ले लेते हैं, ठीक है, परीक्षा तो बहुत दूर की बात है, तो आपके पैसे ले चुके हैं ऑलरेडी, बस इन्होंने अपने पास दबा के रखा हुआ है, कॉलेजों को पेमेंट नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो अब कर देंगे, ऐसा तो नहीं ना कोई बजट वगैरह अटका हुआ है इनका, जहां इनके ऊपर दबाव आएगा, चूंकि न्यूज़ के अंदर बात आ चुकी है, ये सारा पेमेंट हो जाएगा और एग्जाम आपका इस वजह से तो खैर नहीं रुकेगा, ठीक है। तो भरोसा रखिए इस वजह से नहीं रुकेगा। हाँ, आप बात करते हैं सर नोटिफिकेशन कब आएगा, तो देखिए नोटिफिकेशन की अगर बात करें तो आ, अभी क्या है, अभी चूंकि सारे हो सकता था ऑफिसर्स आपके बिजी रहे हों चुनाव के अंदर, और आज आपकी तेरह जुलाई हो चुकी है, ठीक है। तो कल आपका जो चुनाव का फाइनल जो है तो खत्म होने वाला है चौदह जुलाई को। इसके बाद देखिएगा अगले हफ्ते ही आपका जो है सब इंजीनियर का नोटिफिकेशन रिलीज हो सकता है, ठीक है। और आप जानते हैं अगस्त में भी एग्जाम भी है उसका, ठीक है, आपका ग्राम विकास अधिकारी वाला, ठीक है, आपका छः सात अगस्त को है, ठीक है, छः सात अगस्त को है। अभी उसका भी कुछ नहीं, उसके चूँकि फॉर्म वगैरह फिलअप हो चुके हैं, बस इसका एडमिट कार्ड रिलीज होना है। और सब इंजीनियर का जो एग्जाम है आपका, ठीक है, sub engineer का जो एग्जाम है ये इसकी एग्जाम डेट इक्कीस अगस्त दी गई है। तो अगर आपका जो इस महीने भी अगर नोटिफिकेशन आता है, यानी कि बीस जुलाई तक अगर नोटिफिकेशन भी आ जाता है, ठीक है, तो इक्कीस अगस्त को एग्जाम तो नहीं ले पाएंगे क्योंकि बीस से पच्चीस दिन तो आपको फॉर्म भरने पर चले जाते हैं, ठीक है। तो निश्चित तौर पर जो आपकी एग्जाम डेट है वो अब एक आध महीने आगे एक्सटेंड होगी, ठीक है। अब चूंकि आगे एक्सटेंड होगी तो आगे और भी एग्जाम लगे हुए हैं आपके, जैसे कि ये आपका बहुत सारे एग्जाम लगे हुए हैं सितंबर वगैरह में, ठीक है। तो अब हो सकता है थोड़ा सा एक्सटेंड होगी, लगभग लगभग जा सकती है सितंबर के फर्स्ट वीक, क्योंकि बाकी सारे एग्जाम सितंबर के सेकंड या थर्ड वीक से स्टार्ट हो रहे हैं। तो सितंबर के फर्स्ट वीक या हो सकता है सेकंड सेकंड ईयर सितंबर तक चला जाए। कुल मिलाकर के एक आध महीने आपकी जो भी एग्जाम डेट है वो एक्सटेंड होने वाली निश्चित तौर पर, ठीक है। एक आध महीने जो है तो आपकी एग्जाम डेट अब एक्सटेंड होगी, क्योंकि अभी तो नोटिफिकेशन रिलीज नहीं हुआ है। तो जो लोग अब थोड़ा सा अभी तैयारी स्टार्ट किए उनके लिए अच्छी खबर है। जो लोग तैयारी कर चुके हैं, वेट कर रहे हैं सर कितना पढ़ लें, बहुत समय से पढ़ रहे हैं, वो लोग थोड़ा सा प्रैक्टिस सेशन पे चले जाइए, अपने टेस्ट सीरीज वगैरह ले लीजिए, टेस्ट सीरीज वगैरह प्रैक्टिस करते रहिए। मैंने बताया ना सरकारी नौकरी सब्र का भी इम्तिहान है, ओके। तो अब आशा यही है कि अभी चुनाव वगैरह से सब फ्री हो गए होंगे, तो हो सकता है इस महीने जुलाई के ये जो आपका वीक चल रहा है चौदह से बीस या पच्चीस के अंदर अंदर आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो जाए और एक आध महीने आपका जो एग्जाम डेट और एक्सटेंड हो जाए, सितंबर या अक्टूबर तक आपका एग्जाम अब होगा, ठीक है, आपका ये सब इंजीनियर का एग्जाम, ठीक है। तो अभी आपके पास थोड़ा सफिशियंट टाइम है, अगर आप तैयारी अभी तक स्टार्ट नहीं किए तो भी मौका है, यहाँ से शुरू करके भी आगे कंटिन्यू किया जा सकता है, ठीक है। बहुत बड़ी भर्ती है यार, है ना, और अगर इतना टाइम मिल रहा है तो ये मानिए कि एक बेनिफिट ही मान लीजिए इसको, ठीक है। अब थोड़ा ज़्यादा टाइम ही हो रहा है वैसे, बट इसको एक बेनिफिट ही मान लीजिए, क्योंकि भर्ती बहुत बड़ी आने वाली, लगभग पैंतीस सौ का था और कुछ बढ़ के आएगी चार हज़ार के आसपास हो सकती है। अब इतनी बड़ी भर्ती है, सिलेक्शन तो आपको पक्का करना ही करना है, मौका मत छोड़िएगा कहीं पर भी, डिमोटिवेशन की तो बात ही नहीं भाई, सब सिलेक्शन तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब स्टार्ट करते देखिए क्या है, इन सब के बीच में ही एक बार अभी ssc je ने तहलका मचाया हुआ है, ठीक है। एसएससी का जो 2020 का 2022 का कैलेंडर अपडेट हुआ है, ठीक है, 2022 का कैलेंडर अपडेट हुआ है और इसमें ssc je 2022 का, ठीक है, ssc je 2022 का जो प्रीलिमिनरी एग्जाम है, ठीक है, प्रीलिम्स एग्जाम है, वो नवंबर के अंदर कहा गया है, ठीक है, भैया ये नवंबर के अंदर आपका एग्जाम होना है, फॉर्म वगैरह आपके सितंबर में फिलअप हो जाएंगे, ओके। अब चूंकि एसएससी के जनरली कैलेंडर के हिसाब से ही होता है, मतलब 2022 के एग्जाम नवंबर के अंदर हो जाएगा प्रीलिम्स, ठीक है, प्रीलिम्स हो जाएगा। बहुत सारे लड़के मैसेज कर रहे हैं कि सर अब क्या करें, ssc je के लिए जाएं कि आपका sub engineer पर फोकस बना के रखें। देखिए इसमें जाने वाली कोई बात ही नहीं है, आपको दोनों पर दोनों का एग्जाम देना है, दोनों टेक्निकल एग्जाम है, ज़्यादा फर्क नहीं है। बता देता हूँ क्या चीज़ें एक्स्ट्रा उसके लिए अंदर पढ़नी है। अभी क्या आपके सामने, अगर आप एक मध्य प्रदेश के एस्पिरेंट हैं, कहीं से भी है, मध्य प्रदेश के अंदर आपके लिए जॉब लेना बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। मध्य प्रदेश के अंदर as compare to SSC JE, क्योंकि ssc je के अंदर आपको पहली चीज़ तो दो फेज पार करने होंगे, पहले प्री हो गया, फिर मेंस हो गया, ठीक है, और वहाँ पर भी इंडिया लेवल पर पूरा कंपटीशन होगा, इंडिया के सारे एस्पिरेंट होते हैं। यहाँ पर भी MP sub engineer में भी अदर स्टेट अलाउ होता है, लेकिन अगर आप कैटेगरी वाइज है तो आपको यहाँ पर ये फायदा मिल जाता है, कैटेगरी वगैरह का फायदा मिलता है, ठीक है। और अदर स्टेट के एस्पिरेंट अभी तो कंफर्म नहीं कि एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे, अगर हो भी गए तो भी उतना कंपटीशन नहीं होगा जितना आपका एसएससी के अंदर होता है। तो ये कहीं ना कहीं पर यहाँ पर आपको MP sub engineer के अंदर बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। और सबसे बड़ा बेनिफिट इस बार सीट्स का है। आप जानते हैं इतनी बड़ी सीट्स एसएससी के अंदर तो उतनी नहीं आएगी, हाँ अब चूंकि दो साल के बाद आ रही है और एसएससी के थ्रू बहुत सारी भर्तियां भी होनी है, बढ़ के निश्चित तौर पर ssc je में भी आएगी वैकेंसी इस बार, लेकिन इतनी नहीं आएगी जितनी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो मेन फोकस तो आपको इस बार अपना sub engineer भी रखना है, और दूसरा प्लस पॉइंट माइनस मार्किंग भी नहीं है, सिंगल डे पेपर है, तो यहाँ पर थोड़ा आसान है आपको इस बार सिलेक्शन लेना। तो फोकस तो आपको sub engineer पर ही बनाकर रखना है, बाकी ये ssc je भी आपको देना ही देना है निश्चित तौर पर। तो क्या दोनों के अंदर डिफरेंस है देख लेते हैं। ssc je के अंदर देखो दो फेस होते हैं, पहला तो प्रीलिम्स है और आपका मेंस होता है। प्रीलिम्स और मेंस के बीच में आपको तीन महीने का गैप ऑलरेडी मिलता ही मिलता है, ठीक है, तीन महीने का टाइम आपको मिलेगा, मतलब नवंबर में तो जाके फरवरी तक में आपका जो है तो आ, आपका मेंस होगा, ठीक है, फरवरी लास्ट तक आपका जो है तो इसका मेंस होगा। तो अभी आपको क्या है प्रीलिम्स के लिए अभी तैयारी करनी है, तीन महीने जो बीच में बचेंगे उसमें आप मेंस कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो इसमें क्या करना है आपको, देखिए सबसे पहली चीज़ तो आपको क्या रखना है, दो ढाई महीने के तो एटलीस्ट मिलता है, उससे कम तो नहीं, दो महीने तो मिलते ही मिलते, वो पर्याप्त होते हैं बीच में आपको प्रैक्टिस वगैरह करने के लिए। तो आपको क्या करना है, अभी जैसे पढ़ रहे हो आप तो प्रीलिम्स की तैयारी आप साथ साथ कर सकते हो MP sub engineer के साथ। अब देखो MP sub engineer का जो सिलेबस है ना, MP sub engineer का सिलेबस है, इसमें आप दुनिया का कोई भी वनडे एग्जाम हो आप निकाल सकते हैं, ठीक है, मतलब समझ रहे हैं, मध्य प्रदेश के अंदर जितने जेई के वनडे एग्जाम होते हैं, क्योंकि इतना ब्रॉड सिलेबस है, कुछ भी टॉपिक छूटा ही नहीं है। एटलीस्ट आप MP sub engineer में ज़्यादा पढ़ रहे हो जितना कि ssc je में पूछा जाता है प्रीलिम्स के अंदर, ठीक है, उससे ज़्यादा ही पढ़ रहे हो, क्योंकि यहाँ पर ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट है जो यहाँ पर नहीं पूछे जाते हैं लेकिन यहाँ पर पूछे जाते हैं, ठीक है, ई डी बी डी सब कहाँ पूछे जाते हैं इसमें, लेकिन यहाँ पर आपको पढ़ना होता है MP sub engineer में। तो ऑलरेडी यहाँ पर आप ज़्यादा पढ़ रहे हो, आपको परेशान नहीं होना है, आपका टेक्निकल पोर्शन हंड्रेड परसेंट यहाँ पे कवर हो रहा है, ठीक है। टेक्निकल पोर्शन आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे कवर हो रहा है। क्वेश्चन भी आप क्वेश्चन भी आप जो है तो प्रैक्टिस कर ही रहे हो, ssc je question लगा रहे हो आप, ई एस के जिले वाला क्वेश्चन लगा रहे हो, M P P S C question लगा रहे हो, तो प्रीलिम्स का आपका टेक्निकल पोर्शन तो स्ट्रॉन्ग है, आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट फाइट मारना नहीं, बस आप इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस का दायरा बढ़ा दीजिए। ई एस के प्रीवियस ईयर लगाइए, गेट गेट तो नहीं आता, ई एस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लीजिए, M P P S C solve कर लीजिए, ssc je के सारे प्रीवियस ईयर को, वो आपको इसके लिए भी करना है, MP sub engineer के लिए भी करना है। तो कुछ एक्स्ट्रा फाइट आपको नहीं मारनी टेक्निकल पोर्शन के अंदर, ठीक है। टेक्निकल आपका सेम ही है, आप साथ साथ कर सकते हो। दूसरी बात है आपकी नॉन टेक्निकल की। देखो नॉन टेक के अंदर आपने क्या पढ़ा हुआ है, नॉन टेक के अंदर आपने रीजनिंग तो ऑलरेडी पढ़ रखी है, ठीक है। अब देखो रीजनिंग के अंदर कुछ ऐसे टॉपिक है जो यहाँ पे नहीं पूछे जाते हैं MP sub engineer में, ठीक है। यहाँ पर complete verbal plus non verbal non verbal reasoning आती है ssc je के अंदर। तो जो रीजनिंग वाला पोर्शन है इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिस लगाइएगा, इसके लिए तो कुछ नहीं करना, प्रीवियस ईयर दस पीस सेट पेपर उठाकर प्रैक्टिस कर सकते हो आप। तो जो आप अब देखो अगर क्या है यहाँ पास अगर सितंबर या अक्टूबर तक भी आपका एग्जाम हो जाता है सब इंजीनियर का, ठीक है, अगर सब इंजीनियर के एग्जाम सितंबर या अक्टूबर तक भी हो जाता है तो भी आपको टाइम मिलेगा किसके लिए, ssc je के लिए, ठीक है, ssc je के लिए, क्योंकि ssc je पेपर नवंबर के अंदर है, नवंबर सेकंड या थर्ड वीक के अंदर पेपर है आपका, ठीक है। तो अब नवंबर के अंदर पेपर तो एक महीने का टाइम यहाँ से मिलेगा, उस एक महीने में आप रीजनिंग की प्रैक्टिस और जो बाकी एक्स्ट्रा पोर्शन आपका जीएस वाला है, ठीक है, जीएस वाला पोर्शन जो आप यहाँ पे कवर नहीं कर रहे हो, यहाँ पे नॉर्मली आप एमपी के अंदर करंट वगैरह कवर करोगे, ये जो जीएस वाला पोर्शन है इसको आपको ये आप कवर नहीं करो, तो इसको ये तो यार बताना ये सागर है, ब्रह्मांड है, मतलब कुछ ही क्या पढ़ लो इसके अंदर, एक कोई पतली बुक जैसे आपका मतलब, ठीक है, इसके आपको मतलब कोई ऐसे पतली सी बुक पढ़नी है स्टैटिक जीके की, ठीक है, वो आप कवर कर सकते हो उससे, ठीक है। बाकी आ, बाकी यहाँ तो साथ साथ पढ़ी जा रहे हो एमपी के जीके वगैरह, तो बस यही जीएस वाला पोर्शन आपको एक्स्ट्रा पढ़ना रहेगा। बाकी तो आपने रीजनिंग वगैरह तो साथ में कवर कर ली, जो पोर्शन रिमेनिंग होगा उसके लिए प्रैक्टिस सेट लगा लीजिएगा, बाकी टेक्निकल पोर्शन कवर कर ही रखा है, ठीक है। तो आप साथ साथ भी कर सकते हो, ऐसी कोई इशू नहीं है कि आप अगर ssc je की तैयारी आपको अलग से करनी है या आप MP sub engineer की अलग से करनी है, आप साथ साथ पहले फोकस बना के रखिए पहले सब इंजीनियर, क्योंकि इसका सिलेबस वास्ट है, इसमें टेक्निकल के पूरे सब्जेक्ट आ रहे हैं, नॉन टेक के आपको सात सब्जेक्ट पढ़ने हैं, यहाँ पे तो एटलीस्ट नॉन टेक का दो ही सब्जेक्ट है, ठीक है। तो आपको फोकस पहले इस पर बना के रखना है, ये एग्जाम हो जाए, ये चूंकि हो ही जाएगा ssc je इस पहले पहले हो जाएगा। अगर क्रॉस करता है ssc je को भी इतना तो नहीं जाना चाहिए, बट अगर लेट सपोज मान लेते हैं क्रॉस करता है तो आप ssc je के अंदर थोड़ा शिफ्ट हो जाइएगा, ठीक है। जो आपका जीएस वाला पोर्शन है रीजनिंग और रीजनिंग वाला बस प्रैक्टिस करना है, बाकी टेक्निकल तो सेम है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं तैयारी अपनी, ठीक है। घबराना नहीं कि आप किसके लिए जाना है ssc je के लिए। कुछ लोग डीडीजे की तैयारी करें, डीडीजे में भी सेम है, उसके अंदर तो और ही कुछ नहीं है, उसके अंदर तो टेक्निकल बहुत सीमित है, आठ से नौ सब्जेक्ट पूछ रहे हैं टेक्निकल के, ठीक है। और आपका नॉन टेक्निकल के अंदर भी चार सब्जेक्ट आ रहे हैं, वही सब्जेक्ट आ रहे हैं जो आपने सब इंजीनियर के अंदर पढ़ रखा है। तो बस आप सब इंजीनियर की अच्छे से कर लीजिए तैयारी, बाकी सारे एग्जाम आपके ऑलरेडी तैयार हो जाएंगे, उसमें ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी फिर, ठीक है। बस ये क्वेश्चन का प्रैक्टिस का दायरा है, जैसे डीजे डीडीजे के लिए करें तो इसके सारे प्रीवियस ईयर लगा लीजिए। अगर आपको ssc je का करना है तो इसके तो सारे प्रीवियस ईयर लगाने ही है, I S master आपको पूरा पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। और साथ में बस ई एस के कुछ ईजी लेवल वाले, क्योंकि पूरा पूरा फॉलो हो रहा है इस समय ई एस को ssc je है, तो इसके कुछ प्रीवियस ईयर लगाने हैं। बाकी फोकस आपको MP sub engineer पे रखना है, यहाँ पे जॉब लेना बहुत आसान है इस बार as compare to SSC JE, ठीक है। बात मेरी ध्यान सुन लीजिएगा। अब दोनों की तैयारी आप कैसे कर सकते हैं, तो दोनों की तैयारी आप साथ में कर लीजिए, ठीक है। अगर आप कहीं से पढ़ रहे हैं, जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, अगर बहुत डिटेल में उन्होंने पढ़ाया हुआ आपको बढ़िया तरीके से एनालिसिस करके भी पढ़ाया हुआ, तो भी ssc je के सिलेबस कवर हो जाएगा। अगर आप the civil point से पढ़ रहे हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट the civil पॉइंट से पढ़ रहे हो उनको भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, उनको भी हमने बहुत डिटेल्ड एनालिसिस के साथ पढ़ाया है, कहीं पर भी दिक्कत नहीं जाएगी आपको Ssc je के भी क्वेश्चन हुए, क्योंकि सारे क्वेश्चन अपन ने करवाए हुए हैं, ठीक है। Ssc je के भी सारे क्वेश्चन अपन ने करवाए हुए हैं, तो उसमें आपको कोई दिक्कत जाएगी नहीं। आप आराम से Ssc je का टेक्निकल कवर है आपका, रीजनिंग वगैरह जो टॉपिक इसके अंदर नॉन टेक के वो कवर है, जो रिमेनिंग पोर्शन है उसमें थोड़ा सा एफर्ट लगाइएगा लास्ट टाइम पे, जब एक आध महीने बचेंगे तब। अभी फोकस sub engineer पे, ठीक है। तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई, अब कोई डाउट नहीं बचेगा, परेशान मत होइए। और आज एक स्पेशल दिन है, आप जानते हैं गुरु पूर्णिमा पर, और जो लोग अभी जानते हैं नया बैच स्टार्ट हुआ है, इसमें आप दोनों निष्कर्ष बैच के अंदर आप दोनों कवर हो जाएगा, आपका Ssc je 2022 का जो प्रीलिम्स एग्जाम है और साथ में आपका MP sub engineer, ठीक है। एमपी मोस्टली जो फोकस्ड है MP sub engineer पर है, लेकिन कवर करेगा Ssc je का जो प्रीलिम्स एग्जाम है, ठीक है, और साथ में आपका MP sub engineer का जो प्रीलिम्स एग्जाम है और साथ में आपका MP sub engineer sorry SSC je का जो प्रीलिम्स एग्जाम है और साथ में MP sub engineer, ठीक है, दोनों कवर करेगा। मेंस के लिए आपको अलग से पढ़ना होगा, जो आप पढ़िएगा Ssc je के बाद, ठीक है, मेंस के इसके अंदर कवर नहीं होगा, केवल प्रीलिम्स एग्जाम के लिए है आपका। तो अभी प्रीलिम्स के लिए आप इसको ले सकते हो ये बैच। आज आपको इसके अंदर दस परसेंट का स्पेशल डिस्काउंट भी मिल रहा है। कहाँ पे जाना होगा, आप जा सकते हो गूगल प्ले स्टोर के अंदर, वहाँ से आप द Civil Point ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। द Civil Point ऐप को वहाँ पर जाकर के निष्कर्ष बैच के ये बैनर दिखेगा, इस पर जाकर के कूपन कोड आपको ये लगा हुआ है, इसको आपको अप्लाई करना है और दस परसेंट का इंस्टेंट ऑफ आपको मिल जाएगा और आप ज्वाइन कर सकते हो। आज बहुत बड़ा मौका है आपके लिए, ज्वाइन करके अपनी तैयारी कंटिन्यू कर सकते हो। इसके अंदर सारी चीज़ें अवेलेबल है, MP sub engineer की जो चीज़ चाहिए, टेस्ट सीरीज, ई बुक, आपका कंप्लीट कोर्स, नोट्स, सारी चीज़ें अवेलेबल है। सेम चीज़ Ssc je की भी मिल जाएगी यहाँ पर, दोनों कोर्स आपको साथ में मिल जाएंगे आज, ठीक है, और टेन परसेंट का यहाँ पर ऑफ भी मिल रहा है। तो बहुत अच्छा मौका है, जो लोग साथ में करना चाहते हैं आज ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको डिस्कशन समझ में आया होगा, ओके। तो इस तरीके से आप अपना फोकस बना सकते हैं, ठीक है। एक बार फिर से आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। पढ़ते रहिए, खूब तरक्की कीजिए, सिलेक्शन लीजिए और अपने माँ बाप का नाम रोशन कीजिए। ये हम आपकी तरफ से हमारे लिए सबसे बड़ा तोहफा होगा जिस दिन आप सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you so much, have a nice day. The civil point पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब, नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है जिसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो वो आप तक पहुंच पाए, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.